कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत है quick tricks by Sahil sir, a satisfactory solution of maths. तो सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाएं और मज़ेदार ये क्लास होने वाली है। यहाँ पर मैं एक टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं और ये वो टॉपिक है डियर जो आपके हर एग्जाम में आता है। इवन आप चाहे राजस्थान का ले लें, चाहे बिहार का ले लें, चाहे रेलवे ले लें, एसएससी ले लें, Nature of Roots, इसका एक पेपर में क्वेश्चन बनता ही बनता है। मैंने यहाँ पर आपको बताया भी है, मतलब मैं ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए कि हम डिस्कशन क्या करने वाले हैं कि अगर मान लीजिए कि एक Quadratic Equation ये है a x square plus b x plus c, तो अगर मान लीजिए इसके टू डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट मतलब होते हैं अलग अलग, पृथक, डिस्टिंक्ट मतलब होते हैं पृथक, रियल रूट्स हो जाएं, वास्तविक हल हो जाएं, तो ये b square minus four a c greater than zero होता है। अगर रूट रियल तो हो लेकिन दोनों इक्वल हो, बराबर हो, तो डी बराबर जीरो होता है। और रूट नो रियल रूट्स यानी कि रूट आपके इमेजिनरी हो तो डी लेस देन जीरो होता है। तो कंडीशन के हिसाब से हम बातें करेंगे यहां पर। उससे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप मेरे कंप्लीट कोर्स पढ़ना चाहते हैं, अनअकैडमी पर आप कोई भी एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, साहिल टेन कोड लगाकर आपको वहां जो भी प्राइस होगी उसमें आपको कटौती मिल जाएगी, डिस्काउंट मिल जाएगा। एसएससी कैटेगरी में मेरा खुद का कंप्लीट फाउंडेशन बैच चल रहा है, आप ज्वाइन करिए। मेरा क्रैश कोर्स चल रहा है जो कि अल्टीमेट क्रैश कोर्स है, जरूर ज्वाइन करिएगा। ये मेरा Telegram है, यहां पर मैं आपको सभी क्लासेस की अपडेट दूंगा, जो भी मैं नई क्लासेस लेकर आ रहा हूं अपकमिंग, जो भी मेरी पीडीएफ्स होंगी वो सब Telegram पर मिलेंगी। यहां पर पौने दो लाख से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं, है ना, वन, एक लाख पचहत्तर हजार से ज्यादा लोग इस पे जुड़े हुए हैं। आप नहीं जुड़े हैं तो जाकर अभी जुड़ जाएं Telegram पर, और ऑफिशियल Telegram channel पर ही जुड़े, ठीक है। वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, Instagram, Telegram सबका, चलिएगा। आइए अब शुरुआत करते हैं। मैं आपसे बात कर रहा था कि Nature of Roots. मैं आपसे सबसे पहली चीज आपसे पूछता हूं कि अगर कोई quadratic equation a x square plus b x plus c इस तरह से है, तो ये बात याद रखना कि सबसे जरूरी चीज क्या है कि ये क्वाड्रेटिक है, ये इसके कॉफिशिएंट है, यानी कि अगर एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट होगा वो ए कहलाएगा, एक्स का कॉफिशिएंट बी कहलाएगा, और जो कांस्टेंट होगा वो सी कहलाएगा। ये बात आपको क्लियर है क्या? बिल्कुल क्लियर है क्या? जल्दी से बता दो ये बात आपको सबसे पहले। तो बोले सर बिल्कुल क्लियर है ये बात और हमें कोई यहां तक दिक्कत भी नहीं होनी चाहिए। अब मेरा आपसे पहला प्रश्न ये है, ये देखिए पहला एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। सबसे पहले मैंने आपको एक Quadratic Equation दे दिया, टू एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का फाइव बराबर जीरो। अगला इक्वेशन दे दिया मैंने आपको टू एक्स स्क्वायर माइनस का तीन एक्स प्लस का चार बराबर जीरो। तीसरा इक्वेशन दे दिया आपको मैंने थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस फाइव बराबर जीरो। और चौथा इक्वेशन में दे दिया मैंने आपको x square plus x plus चार बराबर जीरो। आपको कुछ भी नहीं बताना, ये जो चार इक्वेशन मैंने आपको दिए हैं इन चारों इक्वेशन के आपको नेचर बताने हैं।
बस आपको इनकी प्रकृति बतानी है कि ये क्या है और इनके रूट कैसे हैं। चलो एक एक करके बताते जाओ। तो सबसे पहले आप क्या जांच करोगे? आपको सबसे पहले जांच करने की चीज है डी। डी क्या होता है? डिस्क्रिमिनेंट होता है, विवेचक इसको बोलते हैं, जो कि होता है B square minus four A C के बराबर। तो अगर इस समीकरण में अगर मैं बात करता हूं तो डी क्या होगा? बी स्क्वायर, तो ये ए है, ये बी है और ये सी है। ये ए है, ये बी होता है और ये सी होता है, और चिन्ह सहित लेना है साइन के साथ में। वहां प्लस था तो प्लस रहेगा, लेकिन यहां माइनस है तो माइनस होगा, सिंपल सी बात है। तो बी स्क्वायर यानी कि माइनस सात का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू कितनी है? टू है, मल्टीप्लाई टू, सी की वैल्यू कितनी है? फाइव है, फाइव। हमने जब इसको सॉल्व किया तो ये कितना आया? उनचास, बी पांच चौके बीस दूनी चालीस, ये आया सर नाइन। तो अब नाइन क्या है बताओ? पहली वाली इक्वेशन में आपने जब निकाला तो डी जो आया वो नाइन आया, तो नाइन आ गया। तो नाइन आने का मतलब क्या है? आप ये कह सकते हैं कि ग्रेटर देन जीरो है। इसका मतलब जो आपके मूल होंगे वो क्या होंगे? रियल होंगे। क्या मैं ये कह सकता हूं? क्या आपके मूल जो होंगे वो वास्तविक होंगे? हाँ। और आपसे ये पूछेगा प्रश्न में, आपको इक्वेशन दे देगा, आपसे पूछेगा कि बताओ कौन सी इक्वेशन के मूल जो हैं वो रियल हैं, वास्तविक हैं। अंडरस्टैंड माय डियर, कर पा रहे हो आप ये चीज? अच्छी बात है ना ये तो, ठीक है। अच्छा मैं आपसे पूछूंगा कि वास्तविक तो हैं, क्या इस समीकरण के, इस Quadratic Equation के मूल होंगे इक्वल होंगे क्या? नहीं। यहां आप ये कह सकते हो कि सर इक्वल नहीं होंगे, आपके जो मूल होंगे वो डिफरेंट होंगे, इक्वल नहीं होंगे, मूल डिफरेंट होंगे। इसी तरह से मैंने इसकी जांच करता हूं, ये ए है, ये बी है और ये सी है। वही डी बी स्क्वायर यानी कि माइनस का मतलब नाइन, माइनस तीन का स्क्वायर नाइन, माइनस का फोर, ए की वैल्यू कितनी है दो है, सी की वैल्यू कितनी है चार है। चेक कर रहा हूं तो नाइन माइनस सोलह दूनी बत्तीस, ये नेगेटिव आ रहा है, यानी कि इमेजिनरी रूट। आपके जो मूल होने वाले हैं इस Quadratic Equation के मूल होने वाले हैं वो काल्पनिक होने वाले हैं, इमेजिनरी होने वाले हैं। ठीक है, चलिए अगर मैं बात करूं, ये ए है, ये बी है, ये सी है, फिर से मैं चेक करूंगा बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ये भी आप देख रहे हो नेगेटिव आ रहा है, इसके भी इमेजिनरी होंगे। यहां मैं चेक कर रहा हूं बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ये भी नेगेटिव हो गया, ये भी इमेजिनरी होगा। तो आपने ये चेक कर करके बताया है। अंडरस्टैंड माय डियर, समझ में आ गया आपको, चीजें क्लियर हैं? हाँ या ना में जवाब दे दीजिए पहले, सबसे पहले कि आप किसी भी इक्वेशन का ये पहचान पा रहे हैं कि भाई रूट्स कैसे हैं। अच्छी बात है सर। अगर मैं कह दूं अगर आपका b square minus four A C अगर जीरो के बराबर आ जाए, यानी कि d बराबर जीरो आ जाए, तो कंडीशन क्या है बताओ जल्दी से, कमाउंट कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताओ कि अगर d बराबर जीरो आ जाए तो फिर तो आप ये निश्चित तौर पर कह पाएंगे सर कि जो आपके रूट हैं, पहली बात तो रियल रहेंगे और इक्वल रहेंगे। ठीक है मेरे दोस्तों, चलिए अब मैं आपको कुछ कंडीशन दे रहा हूं, आप मुझे d की वैल्यू बताना। मेरा पहला जवाब, पहला क्वेश्चन आपसे है कि बताओ आपके जो रूट हैं वो रियल हैं और इक्वल हैं, तो d बराबर क्या होगा। आपकी दूसरी कंडीशन है कि आपके जो रूट है वो रियल है, वास्तविक है। आपकी तीसरी कंडीशन है कि आपके जो रूट हैं वह इक्वल हैं, चलिए, और रियल भी हैं। ठीक है, या बोल देता हूं केवल और केवल मैंने रियल ही दे दिया। ठीक है, रूट आपके रियल तो हैं और डिस्टिंक्ट हैं। डिस्टिंक्ट मतलब आप जानते हैं अलग अलग, ये अलग अलग रूट हैं। ठीक है, और चौथी कंडीशन मैंने दे दी, आपके जो रूट्स हैं वो इमेजिनरी है, इमेजिनरी है। और पांचवी कंडीशन मैंने आपको दे दी कि आपके बस ठीक है, हो गया। ओके, तो अब इनका डी क्या क्या होगा, तमीज से जवाब देना, क्योंकि इन पे हर एक, मैं जो अभी ये क्लास ले रहा हूं ना आपकी, मैं आपको ये गारंटी से देता हूं आपका है ना पक्का है, मतलब एक क्वेश्चन पक्का लिख के रख लो मेरी तरफ से आप। चलिए, तो सर ये रूट रियल भी हैं और इक्वल भी हैं, तो कंडीशन क्या होगी, ये आप कर पा रहे हो क्या, d greater than equal to zero या d बराबर जीरो, बताओ क्या आएगा। तो सर कंडीशन आएगी d बराबर जीरो, इक्वल टू नहीं आएगा। यहां आप कह सकते हो greater than equal to zero, yes. क्यों? क्योंकि ये जो शर्त है ना, ये आपके वास्तविक मूलों को दर्शा रही है। मैंने केवल यहां ये बोला है कि रूट रियल होने चाहिए, क्या मैंने ये बोला इक्वल होने चाहिए या अनइक्वल, अनइक्वल होने चाहिए? नहीं बोला ना, नहीं बोला ना, इसलिए इस पे स्टार बना लो। ये पेपर में पूछा जाता है बार बार आपसे। यहां बोल दिया कि इक्वल है तो डी बराबर जीरो करना है, कोई नहीं रोक सकता। यहां बोल दिया कि रियल है लेकिन अलग अलग हैं, तो केवल डी ग्रेटर देन जीरो, और यहां इमेजिनरी है तो लेस देन जीरो। क्या एक नंबर पक्का कर लिया क्या मेरे दोस्तों ने? हाँ या ना में जवाब दे दो। और अच्छा लग रहा है ना, दिल से लाइक करना है भाई, खींच कर वो भी, ये आपसे चाहता हूं। और सब्सक्राइब कर लेना, ये जिंदगी बदल देगा चैनल आपकी, क्योंकि मैं आपको यहां ऐसे ही कंटेंट देने वाला हूं कि जो पेपर में आएंगे ही आएंगे, रिसर्च करके पूरा। चलिएगा, चीजें क्लियर है यहां तक? अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, आप में कितना है दम, और हम कराएंगे अब कि जो पेपर में आएंगे ही आएंगे। आइए चलिए, पहला प्रश्न आपके सामने दे रहा हूं और बस आनंद उठाइए आप इनका, और हर एक प्रश्न का जवाब देना, फिर होमवर्क भी दूंगा और कमेंट सेक्शन भर देना आंसर से, अगर आप सीख रहे हो तो मेरे माध्यम से। चलिए, मेरा पहला प्रश्न आपके सामने ये आ रहा है कि नाइन एक्स स्क्वायर प्लस का आठ के एक्स प्लस का सिक्सटीन बराबर जीरो है, और मैंने बोल दिया कि रूट सेम है, मैंने सिर्फ यहां लिखा है कि रूट सेम है, तो मुझे के की वैल्यू बताओ, कौन सी कंडीशन लगाओगे पहले तो ये बताओ, और क्या लगाओगे और आंसर क्या दे रहे हो आप। मैं ऑप्शन दे रहा हूं ए, ढंग से देना, प्लस का तीन, ऑप्शन नंबर बी माइनस का तीन, option number C plus minus का तीन, option number D plus minus का दो। जवाब दीजिए, इंतजार कर रहा हूं आपके सही जवाब का, और मजा आ जाएगा, सच बता रहा हूं। चलिए दोस्तों जवाब दीजिए आप। हम्म, हम्म। आइए सर, कैसे करोगे मेरे दोस्तों, प्लीज ध्यान दीजिए कि सर ये आपकी पूरी एक क्वाड्रेटिक है भाई साहब, बिल्कुल है सर, मुझे अच्छा लगा देखकर। मैं यहां देखता हूं कि रूट सेम है तो कंडीशन डायरेक्ट लगाऊंगा डी बराबर जीरो। अब डी बराबर जीरो का मतलब आप जानते हैं कि b square minus four a c is equal to zero. B क्या होगा, ये रहा पूरा एट के, यानी कि sixty four k square minus four a की वैल्यू नाइन है और सी की वैल्यू सोलह है, बराबर जीरो। इधर लेकर जाओगे सिक्सटी फोर के स्क्वायर, बचपन की याद आने वाली है आपको अब थोड़ी देर में, क्यों? क्योंकि चीज ही ऐसी लेकर आया हूं, तो के बराबर आएगा प्लस माइनस का तीन। तो सबसे पहली चीज ये ध्यान रखना कि अगर स्क्वायर आ रहा है तो आपकी जो वैल्यू होगी प्लस माइनस तीन होगी, ऐसे मत कर देना कि प्लस तीन लगाकर आ गए या माइनस तीन लगाकर आ गए। ये बात क्लियर है क्या? समझ में आ गई सर? चलिएगा, मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है, दिल से लाइक करिएगा और आनंद आ जाएगा आपको। अभी तो शुरुआत हुई है पिक्चर की, तो सबने आंसर निकाल दिया होगा, ऐसी मैं आशा करता हूं। अगला क्वेश्चन लीजिए आप, देखते हैं कौन बनाता है अगला क्वेश्चन। चुन चुन कर लाया हूं ज्यादा बढ़िया बढ़िया अच्छे अच्छे। के एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स और माइनस का दो, ये ढंग से करना भाई। के की वैल्यू क्या होगी? आपके जो रूट हैं वो वास्तविक हो, केवल मैंने ये लिखा है कि रूट जो है वास्तविक हो। आप मुझे बताओ क्या शर्त लगाओगे, आपकी कंडीशन क्या लगाओगे आप ये बताओ पहले तो। तो अगर आपने कंडीशन को पकड़ लिया ना तो खेल जाओगे आप। केवल कंडीशन बताओ। कम ऑन गाइस, मैंने सही तो लगाया ना? अरे ठीक है, क्या होता है आंसर देखना भाई, वास्तविक मूल है, क्या करोगे? तो सर अभी आपने सिखाया ना वही करेंगे। बोले सर क्या करेंगे? रीट रूट वास्तविक है, वास्तविक है, इक्वल अनइक्वल कुछ नहीं बोला। तो भैया देखो दोनों शर्त आती हैं, जीरो भी हो सकती है और ग्रेटर देन भी हो सकती है, तो इसलिए ग्रेटर देन इक्वल टू लेते हैं अपन। लगाओ बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी। सबसे जरूरी चीज पता है क्या है, स्टूडेंट को पता ही नहीं है कि वैल्यू कैसे ली जाती है। मैं पूछूंगा ए की वैल्यू बताओ यहां से, तो ए की वैल्यू आएगी के, बी की वैल्यू बताओ, चलो माइनस का वन, ओहो, सी की वैल्यू माइनस का टू। हर एक चीज सीखिए आप। चलो सर अच्छा लगा, यहां से पुट करो, माइनस वन का स्क्वायर माइनस का वन और माइनस, अब पता है ये ग्रेटर देन रहेगा हमेशा, तो ग्रेटर देन इक्वल टू फोर, ए की वैल्यू कितनी है के और बी की वैल्यू कितनी, सी की वैल्यू माइनस का टू, यानी कि आंसर आ गया आपका जो के की वैल्यू है ये कितना आ रहा है सर, माइनस का एट के, तो के की वैल्यू आ रही है, नोट कर लें, यही आपका सही आंसर होगा, के is less than equal to minus का वन बाई एट। क्लियर है? ग्रेटर देन मत कर देना, पिक्चर खराब हो जाएगी। समझ में आया? और सर चेक भी कर सकते हैं, हाँ आप वैल्यू रख के ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो। कोई दिक्कत मेरे दोस्तों यहां तक? अगला क्वेश्चन करोगे? अगला क्वेश्चन करें, अभी पूरी चीज सिखाऊंगा, चिंता मत करो, बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें लेकर आया हूं। ये लीजिए अगला क्वेश्चन करो। अगला example, a x square plus का बी एक्स प्लस का सी बराबर जीरो, रूट सेम है, कंडीशन क्या लगेगी पहले तो ये बताओ, और सी क्या होगा ये बताओ, जल्दी जल्दी come on. Sir sign change नहीं होगा? नहीं, साइन चेंज मैंने कर दिया ना, इधर ले गया मैं इसको, इधर ले गया तो बस वही की वही रहेगा, आप कुछ ना करें, माइनस को इधर फॉरवर्ड कर दें बस। तो क्या, क्या करोगे भाई, वही रूट सेम है तो डी बराबर जीरो, डी बराबर जीरो यानी कि बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। आपको सी निकालना है तो सी की वैल्यू हो जाएगी B square upon four A. Paper में आया हुआ क्वेश्चन है, मजेदार तरीके से कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। क्लियर माय डियर? अच्छा लग रहा है? अरे वाह गजब। अगला करेंगे, चलो। अरे मैं सारी चीजें कराने वाला हूं, चिंता मत करो। जब भी आप मेरी कोई भी वीडियो यहां देखोगे ना तो आपको ये फील आने लगेगा अपने आप कि यार मेरा, मेरा ये कंसेप्ट पूरा कवर हो गया। हाँ ये जरूरी है, घास काटने वाला काम नहीं है। चलिए एक क्वेश्चन है, ये होमवर्क में देना चाहता हूं, आप करोगे क्या? हाँ, और कमेंट सेक्शन भर देना चाहता हूं, लेकिन मैं बता रहा हूं सोने से पहले इस प्रश्न को जरूर अटेम्प्ट करना आप, और आंसर आ गया ना तो आपको जितनी खुशी मिलेगी उससे ज्यादा मुझे मिलेगी।
बराबर जीरो। मैंने आपको कंडीशन दी है, रूट जो है वो सेम है, ठीक है। मुझे k का मान निकालना है। ये आपका होमवर्क का प्रश्न है, मैं आपके आंसर्स देखना चाहता हूं और मैं रात भर अब चेक करूंगा इसके आंसर। ये आपका होमवर्क हो गया, लेकिन अगला जवाब आपके, अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रहा हूं मैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रहा हूं। चलिए ये तो चीज सारी हो ही गई। अगला क्वेश्चन ये आता है यार, ये क्वेश्चन बना था पेपर में, एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स प्लस का बारह ग्रेटर देन जीरो। अगर ये Quadratic Equation ऐसे आ जाए तो मुझे बताओ x का मान क्या होगा। अब बचपन की याद दिलाता हूं आपको, आप बचपन में थे ना, मतलब मैं जैसे करता था, मैं जैसे सीखा, वो चीजें मैं आज आपको बताऊंगा। आज आपको c की वैल्यू CDS में आते हैं ऐसे क्वेश्चन, और आपके इसमें भी आते हैं, जितने भी स्टेट के एग्जाम है ना सब में, माइनस इनफाइनाइट से लेकर तीन तक या फिर चार से लेकर प्लस के इनफाइनाइट तक। अब ये करके बताओ आप जल्दी से, नीचे वाला ये तो होमवर्क है, ये करके बताओ। तो जब बचपन में आपने पढ़ा होगा तो बचपन में एक नंबर लाइन बनाते होंगे आप, किस किसने नंबर लाइन जानी है। नंबर लाइन में ये माइनस का अनंत होता था और ये प्लस का इनफाइनाइट होता था, और आपको जो भी ये वैल्यू दे रखी है ना एक्स की, डिसाइड करनी पड़ती थी कि ये वेरी कहां से कहां तक कर रहा है। तो ट्वेल्व के, एक दिन मैं क्वाड्रेटिक सॉल्व करना भी सिखाऊंगा ना, एक दो दिन में सेशन ले आऊंगा जिसमें साइन कन्वेंशन पूरा बताने वाला हूं, लेकिन अभी यहां समझिए, बारह के ऐसे टुकड़े करने हैं जिससे कि माइनस का सात आ जाए। तो मैंने देखा सर चार और तीन कर दो, ये दो पॉइंट ही आएंगे बस, यानी कि आप यहां कह सकते हैं कि एक पॉइंट आपका तीन आएगा और एक पॉइंट आपका चार आएगा, क्योंकि देखो x की वैल्यू देखो या तो तीन आएगी या चार आएगी, अंडरस्टैंड, क्योंकि यहां माइनस डोमिनेट कर रहा है तो प्लस होगी, ठीक है। आंसर क्या दोगे बताओ, आंसर क्या दोगे? हम ऐसे बनाते थे बचपन में, ऐसे ऐसे ऐसे, एनसीईआरटी में भी ऐसे बताया गया है। ग्रेटर देन लेना है ना तो प्लस से शुरू करो, माइनस प्लस, हमेशा प्लस से शुरू करो, प्लस माइनस प्लस। तो आपको अब क्या लेना है, ग्रेटर देन लेना है ना, तो प्लस वाले केस लेने हैं आपको। प्लस मतलब तीन से छोटा, ये ये छोटा है सारा, तो तीन से माइनस अनंत से तीन के बीच में और चार से अनंत तक, चार से अनंत तक, आंसर आएगा डी। अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड?
चलिए मजा आ गया क्या? जय कह रहा है, अरे जय वाईफाई स्टडी पर 11 बजे और 12:30 बजे कंटिन्यू क्लास चल रही है। ये चैनल बनाने का मेरा उद्देश्य सिर्फ इतना है कि जो एग्जाम रिलेवेंट कंटेंट है, आप खो जाते हो, आपको मिलता ही नहीं है। मैं अपना कंटेंट सोचता हूं यार उस बच्चे तक पहुंचे, उस बच्चे को पता ही नहीं है, नोटिफिकेशन ही नहीं आता है आजकल। उसकी समस्या का समाधान है, आप इस चैनल पे आएंगे quick trick by Sahil sir पर, सब कुछ मिलेगा आपको। और क्या चाहिए बताइए। पूरा मैं वहां पढ़ा ही रहा हूँ वाईफाई स्टडी पर, अनअकैडमी में मेरा क्रैश कोर्स चल रहा है, पूरा कंप्लीट कोर्स चल रहा है, साहिल टेन कोड लगाकर जुड़ो, वो चीज तो है। अब बस यहाँ फोकस करो क्वेश्चन पर। मजा आ रहा हो तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, हर चीज की तैयारी होगी। चलिए सर ये क्लियर हो गया। एक एग्जाम्पल और देता हूं, उसका जवाब भी आप मुझे दे देंगे तो मैं अभी अच्छा लगेगा मेरे को भी। एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स माइनस का सत्ताईस इज ग्रेटर देन जीरो। चलिए आपके ऑप्शन दे रहा हूं। ऑप्शन नंबर ए माइनस तीन से लेकर एक्स की वैल्यू नौ, नौ के बीच में रहेगी। ऑप्शन नंबर बी एक्स की वैल्यू नौ से छोटी रहेगी और माइनस तीन से बड़ी रहेगी। ऑप्शन नंबर सी एक्स की वैल्यू नौ से बड़ी रहेगी और एक्स की वैल्यू माइनस तीन से छोटी रहेगी। ऑप्शन नंबर डी एक्स की वैल्यू माइनस तीन से छोटी रहेगी। मुझे अभी करके बताओ, ये अभी करके बताओ, अभी आ जाएगा, इस, इस क्वेश्चन से आ जाएगा। सबसे पहले तो मुझे पॉइंट बताओ, पॉइंट कौन कौन से लोगे। इस नंबर लाइन पर दो पॉइंट आएंगे, दो पॉइंट पता क्या होते हैं, मूल होते हैं इसके। तो 27 के ऐसे टुकड़े करो कि घटाने पर 6 आ जाए। तो आपने 27 के ऐसे टुकड़े कर दिए 9 और 3, जिन्हें घटाने पर 6 आ गया, लेकिन 6 नेगेटिव वाला है तो 9 बड़ा होगा प्लस में और ये होगा माइनस में। कोई दिक्कत नहीं, बस यहां प्लेस कर दो कि भाई अनंत माइनस अनंत ये है और प्लस अनंत ये है, तो आप बताओ माइनस तीन इधर आएगा ना, बिल्कुल इधर ही तो आएगा, और ये प्लस नौ इधर आएगा। कहानी क्या कहती है, कहानी कहती है भाई गोला बनाओ ये वाला, चलो स्टार्ट करो प्लस से, plus minus plus, greater than लेना है ना, ग्रेटर देन लेना है ना भाई, यस। तो देखो माइनस तीन से अनंत, या यूं कहूं तो माइनस तीन से छोटा, माइनस तीन से छोटा, माइनस तीन से छोटा, ये आंसर भी हो सकता है, और नौ से बड़ा, नौ से बड़ा सी आएगा। अच्छा लगा नहीं लगा सेशन जल्दी से बता दो। एक ही होमवर्क का क्वेश्चन दिया है, जामा पहना देना इसको। मैं आपके आंसर कमेंट सेक्शन में भर भर के देखना चाहता हूं। कोशिश कर लो, लग अजीब रहा है लेकिन आपको बस वही करना है। रूट सेम है, ए निकालो, मैं बता नहीं रहा, बी निकालो, सी पता है, B square minus four A C लगा के सॉल्व करना है बस। के की वैल्यू निकाल के मेरे को अभी बता देना कमेंट सेक्शन में। आप सेशन कैसा लगा जल्दी से बताओ। जो भी विद्यार्थी मेरे साथ तैयारी कर रहा है बेधड़क होकर तैयारी करो डियर, क्योंकि मैं हर चीज करा रहा हूं आपको। अनअकैडमी पर मेरा क्रैश कोर्स चल रहा है, कंटिन्यू परसेंटेज चल रहा है वहां पर। जिसको भी क्रैश कोर्स करना है या कंप्लीट कोर्स करना है मेरे साथ अनअकैडमी पर डिस्काउंट पा सकते हो अगर आप ये कोड लगाते हो S A H I L one zero, Sahil ten, ठीक है। ये रेफरल कोड है जो अनअकैडमी पर लगता है, सारी क्लासेस के लिए काम आता है। आप अनअकैडमी पर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चालीस से ज्यादा कैटेगरी है, किसी में भी आप तैयारी कर सकते हो। सब्सक्रिप्शन लो वहां पर चौबीस महीने का। मेरे माध्यम से आपको ये जो प्राइस है वो नहीं देनी, आपको यहां पर साहिल टेन लगाकर अपनी प्राइस को कम कर लेना है, बहुत कम, ठीक है। और करते ही आपका सब्सक्रिप्शन आ जाएगा, ठीक है। Ask a doubt, raise hand, सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे, जहां पर आप क्लास में बात भी कर सकते हो हमसे, ठीक है। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में ज्यादा फायदा होता है जहां पर आप ज्यादा इंटरेक्ट कर पाते हो। ये मेरा Telegram है, आपको इसकी पीडीएफ Telegram पर मिलेगी, maths by sahil sir, और इस पर पौने दो लाख लोग जुड़े हुए हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, उसी पर जुड़ना ऑफिशियल चैनल पर, ठीक है बस। और यहां पर मैं पीडीएफ भी डाल दूंगा और हर क्लास की अपडेट भी आपको यहीं पर मिला करेगी। हाँ भाई, कैसा लगा जल्दी से बताओ। देखो मैं ग्रुप डी का भी करवाने वाला हूं, ठीक है, और मैं अभी जो प्लस माइनस समझ में नहीं आ रहा ना वो भी मैं कराऊंगा अभी, ठीक है। एक एक वीडियो लाऊंगा दस मिनट का, उसमें पूरा मैं साइन कन्वेंशन बता दूंगा आपको। आप बस जुड़े रहिए और सब्सक्राइब करवा लीजिए सबसे, जिन्होंने नहीं किया है वो कर लें, ये मैं चाहता हूं आपसे। आपको मजा आ जाएगा। एक वन, मैंने ये नाम ही इसलिए दिया है quick tricks by Sahil sir, a satisfactory solution of math. Satisfaction मिलता है ना, हर एक वीडियो से मिल रहा है ना। मैंने जेएसएम मेथड पढ़ा दिया आपको यहाँ पर, निंजा टेक्निक पढ़ा दी मैंने आपको यहाँ पर, मैंने आपको बहुत अच्छे अच्छे मेथड्स पढ़ा दिए यहाँ पर, और मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा। अब मैं कल से आपके लिए आ, अलग क्लासेस भी लाने वाला हूँ राजस्थान से रिलेटेड, जो ग्राम विकास अधिकारी का, तो बहुत अच्छी चीजें होने वाली हैं। बस जुड़िए। Take care, all the very best, good night. मिलते हैं सुबह नौ बजे अनअकैडमी पर स्पेशल क्लास में। Take care, bye bye, love you all. ठीक है, पीडीएफ वीडीएफ मिल जाएगी आपको। उड़ीसा का भी मैं करवाऊंगा, मेरे पास बहुत सारे पेपर आ रहे हैं, पेपर आ रहे हैं लगातार, और यूपी का भी आ रहा है मेरे पास, है ना, यूपी के पेपर्स भी आ रहे हैं, तो वो मैं सब कराने वाला हूँ। अब सब एक साथ तो नहीं होगी, लेकिन धीरे धीरे मैं सब कर लूंगा कवर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से कराऊंगा, ठीक है ना। जैसे भाई इस, इस चैप्टर से ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। CHSL का मेरा क्रैश कोर्स चल ही रहा है, आप वो ज्वाइन करो, करना पड़ेगा डियर, है ना। चलिए, तो take care, all the very best. हाँ, जिनको माइनस प्लस में दिक्कत है ना वो मैं बता दूंगा, ठीक है, वो मैं एक सेशन लेकर आऊंगा, उससे क्लियर कर देंगे, ठीक है। चलिए, तो take care, all the best.
हाँ गुजरात की भी बच्चे बोल रहे थे यार, मेरे पास मेल आया था एक स्टूडेंट का, गुजरात का मैं पेपर देखूंगा, आप मेरे को मेल कर दीजिएगा, मैंने कमेंट से कमेंट डिस्क्रिप्शन में सब कुछ डाला हुआ है, आप मेल कर दीजिएगा, है ना, ठीक है। अच्छे मस्त रहो यार, मैं हूं ना, हर एग्जाम की तैयारी कराऊंगा, कोई समस्या हो तो कमेंट में लिख सकते हो, मेरे को मेल कर सकते हो। दूसरी चीज आ, भाई क्वेश्चन का आंसर दो, मैं हर बच्चे का नाम पढ़ता हूं पर्सनली। तो take care, all the very best, love you all.